नमस्ते दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको हाथ सुन्न क्यों हो जाते हैं कार्पल टनल सिंड्रोम की वजह से, उसके बारे में इस एनिमेटेड वीडियो से जानकारी देंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हाथ के अंदर एक नस होती है जो आपके हाथ के अंदर के हिस्से को जो है सप्लाई करती है। जब वह नस ऊपर होने वाले ट्रांसवर्स कार्पल लिगामेंट की सूजन के कारण दब जाती है तो आपको हाथों में सुन्नपन की तकलीफ होने लगती है। यहाँ आप देख रहे हैं कि जो नॉर्मल नस थी वो टाइट लिगामेंट के कारण दबने लग गई है और जिसके कारण से हाथों में न सिर्फ सुन्नपन आ जाता है बल्कि हाथों में कमजोरी भी आ जाती है। तो यह तकलीफ एक बहुत ही आम तकलीफ है और इस तकलीफ का निदान और इलाज संभव है। हथेली के जस्ट ऊपर एक ट्रांसवर्स कार्पल लिगामेंट नाम का एक टाइट स्ट्रक्चर होता है जिसके नीचे से जो median nerve है, जो कलाई की नस है, वो जाती है। किसी भी कारण से अगर वो लिगामेंट आपकी नस को दबाता है तो आपके हाथों में सुन्नपन आ सकता है। इस तकलीफ में आपके हाथों की तीन उंगलियों में सुन्नपन आएगा। जब आप हथेली को जहाँ पे लिगामेंट होता है वहाँ पे दबाएंगे तो आपके अंगूठे में और तीन उंगलियों में सुन्नपन आना भी शुरू हो जाएगा। यह भी देखा गया है कि आपके हाथों में कमजोरी और सुन्नपन बढ़ता है। इस दबाने को कार्पल टनल कंप्रेशन टेस्ट बोलते हैं और थोड़ी देर से तक हाथ दबाने से हाथों में सुन्नपन ऐसी तकलीफों में आ जाती है। जो कार्पल लिगामेंट होता है उसके नीचे न सिर्फ median nerve जाती है अपितु कई सारी टेंडन्स भी उसके अंदर से जाती है। छोटी सिस्ट होने से, रसोली होने से या टेंडन्स में स्वेलिंग होने से भी आपको नसों में सुन्नपन आ सकता है और कलाई जो है वो और उंगलियां जो है वो सुन्न हो सकती हैं। यहाँ हम देख रहे हैं कि जो टेंडन शीथ है उनके इन्फ्लेमेशन से भी आपके हाथों में सुन्नपन आ सकती है। और यह भी देखा गया है कि अगर आपकी तकलीफ बढ़ जाए तो न सिर्फ हाथ सुन्न पड़ जाते हैं बल्कि हाथों में कमजोरी भी आ सकती है और हाथ की जो मांसपेशियां, खासतौर की जो अंगूठे की मांसपेशियां होती हैं, वह अंगूठे की मांसपेशियां भी कमजोर हो जाती हैं और हाथों में काफी हद तक कमजोरी आ जाती है।
इस बीमारी के डायग्नोसिस के लिए हम आमतौर पे कई सारे टेस्टों का प्रयोग करते हैं। आमतौर पे दो टेस्ट हैं जो हम कराते हैं, पहला ईएमजी स्टडी और दूसरा एमआरआई स्टडी। ईएमजी स्टडी में और एनसीवी स्टडी में हमको यह पता लगता है कि आपके कलाई में जो नस है वो दब रही है कि नहीं दब रही है और नसों की जो बहाव है वो ठीक है या नहीं है। रिस्ट के एमआरआई स्कैन में हमें यह पता लगता है कि आपके रिस्ट में कोई ऐसी रसोली या कोई सिस्ट तो नहीं जो नस को दबा रही है। शुरुआती ट्रीटमेंट में हम विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन्स, मल्टीविटामिन्स और थोड़े प्रीगाबालिन टाइप की मेडिसिन दे सकते हैं। यह दवाइयाँ इंजेक्शन के फॉर्म में, नेज़ल स्प्रे के फॉर्म में या गोलियों के फॉर्म में दी जा सकती है। तकलीफ और अधिक होने पे हम हाथ में एक स्प्लिंट, एक रिस्ट सपोर्ट का प्रयोग कर सकते हैं। अगर उससे ज़्यादा भी तकलीफ होती है तो कलाई में एक इंजेक्शन दिया जा सकता है और अगर उससे भी तकलीफ ठीक नहीं होती है तो एक ऑपरेशन करके यह तकलीफ को जड़ से मिटाया जा सकता है। तो दोस्तों, यह समझने की बात है कि कलाई और हाथों की उंगलियां सुन्न होने का एक बहुत महत्वपूर्ण कारण कार्पल टनल सिंड्रोम है और जो तकलीफ हम काफ़ी आसानी से कुछ सिंपल साइंटिफिक चीज़ों को ध्यान में रख के ठीक कर सकते हैं। अगर आपको इससे संबंधित और कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमको कमेंट बॉक्स पे लिख के भेज सकते हैं। हमारा चैनल Advance Hospitals ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।